एपिसीओटॉमी। यदि आपका प्रसव योनि मार्ग के द्वारा हो रहा है तो आपके डॉक्टर आपको योनि के मुख को चौड़ा करने के लिए एक एपिसीओटॉमी कर सकते हैं। गर्भावस्था के दौरान आपका बच्चा आपके गर्भाशय या कोख के अंदर बढ़ता है और प्लेसेंटा यानी अपरा या भ्रूण का सुरक्षात्मक आवरण, जिसके द्वारा उसे पोषण मिलता है। जब आपका बच्चा जन्म लेने के लिए तैयार होता है तो आपको प्रसव पीड़ा होने लगती है। प्रसव पीड़ा के दौरान आपका गर्भाशय आपके बच्चे को खुले हुए सर्विक्स यानी गर्भाशय ग्रीवा के माध्यम से आपकी योनि में धकेलने के लिए दबाव करता है और सिकुड़ता है और जिसके कारण आपकी योनि आपके बच्चे को पारित होने देने के लिए और जन्म लेने के लिए चौड़ी होती है। यदि आपका बच्चा बड़ा हो या ब्रीच पोजीशन यानी नितंब पहले बाहर निकले वैसी स्थिति में है, या यदि प्रसव बहुत तेजी से हो रहा है, या यदि आपके बच्चे को बर्थ कैनाल यानी योनि मार्ग में से बाहर निकालने के लिए फॉर्सेप्स या वैक्यूम एक्सट्रैक्टर जैसे उपकरणों की आवश्यकता होती है, तो प्रसव के दौरान योनि के मुख का अचानक से अपने आप फट जाने को रोकने का प्रयास में एक एपिसीओटॉमी की प्रक्रिया की जा सकती है। यदि आपकी डिलीवरी बहुत धीमी हो रही है या आप या आपके बच्चा मुश्किल स्थिति में है तो प्रसव को गति देने में मदद करने के लिए भी एक एपिसीओटॉमी की प्रक्रिया की जा सकती है। यदि आपको प्रसव से पहले ही एनेस्थीसिया नहीं दिया गया है तो आपके डॉक्टर आपके योनि के मुख को और पेरिनियम को, वो क्षेत्र जहां योनि और गुदा को अलग करता है, वो सुन्न करने के लिए वहाँ दवाई का इंजेक्शन देंगे। सर्जिकल सिजर्स यानी सर्जरी के लिए एक विशेष कैंची जिसका उपयोग करते हुए आपके डॉक्टर पेरिनियम में एक से तीन इंच का मिडल लाइन चीरा यानी गुदे की लाइन में सीधा किया हुआ चीरा या मेडियोलेटरल चीरा यानी गुदे से विकिरण में किया गया एक चीरा करेंगे। एक मिडल लाइन चीरा आपकी योनि से गुदे तक जाता है। एक मीडियोलेटरल चीरा आपकी योनि से गुदे की तरफ लेकिन तिरछा किया जाता है। मीडियोलेटरल चीरे का लाभ यह है कि इसके गुदे में फटने की संभावना कम होती है, लेकिन इसका नकारात्मक पक्ष यह है कि अधिक दर्दनाक भी हो सकता है और इसे ठीक होने में अधिक समय लग सकता है। एक बार जब आपके डॉक्टर आपके बच्चे और प्लेसेंटा यानी अपरा या भ्रूण का सुरक्षात्मक आवरण का प्रसव कर लेते हैं तो वे टाँक ले और एपिसियोटॉमी के चीरे को बंद कर देंगे। ये टाँके आपके शरीर के द्वारा अवशोषित हो जाएंगे और उन्हें निकालने की आवश्यकता नहीं है।
एक एपिसीओटॉमी का चीरा आमतौर पर बिना किसी जटिलता के ठीक हो जाता है, हालाँकि इसमें कई सप्ताह लग सकते हैं। पहले 24 घंटों के भीतर आपकी नर्स संभवत आपके टांकों पर बर्फ के पैक को लगाने में मदद करेगी।